चलिए तो आज हम लोग देखने वाले हैं एक्सरसाइज 3.1 जो कि अंडरस्टैंडिंग क्वाड्रिलेटरल की पहली एक्सरसाइज है। तो पहले क्वेश्चन पे हम लोग आते हैं given here are some figures कुछ फिगर्स आपको दिए गए हैं, इन सबको क्लासीफाई करना है। किसमें क्लासीफाई करना है? सिंपल कर्व में, सिंपल क्लोज्ड कर्व में, पॉलीगन, कॉन्वेक्स पॉलीगन और कॉन्केव पॉलीगन। तो क्लासीफाई अगर हमें करना है तो हमें इनकी डेफिनेशन तो पता होनी चाहिए। तो सिंपल कर्व क्या होता है? सिंपल कर्व ऐसा फिगर है जो अपने आप को क्रॉस नहीं करता, बस, ठीक है, अपने आप को क्रॉस नहीं करता, हर पॉइंट कनेक्टेड होना चाहिए, दैट्स इट. ये सिंपल कर्व है। तो पहला वाला क्या अपने आप को क्रॉस कर रहा है? नहीं कर रहा, तो पहला वाला हो जाएगा, ठीक है। क्या दूसरा वाला अपने आप को क्रॉस कर रहा? नहीं, तो ये भी हो जाएगा। तीसरा वाला क्या अपने आप को क्रॉस कर रहा है? नहीं, क्रॉस तो नहीं कर रहा, पर कोई हर पॉइंट आपस में कनेक्टेड नहीं है, है ना। देखो ये अलग है और ये अलग है, इजंट इट? तो ये नहीं आएगा, ठीक है। क्या चौथा वाला? ऑब्वियसली साफ साफ दिख रहा है, क्रॉस कर रहा है, ठीक है। फिफ्थ वाला नहीं कर रहा, सिक्स्थ वाला नहीं कर रहा, सेवेंथ नहीं कर रहा, एट्थ कर रहा है, है ना। यहां से आप जाओगे, फिर ऐसे जाओगे तो ये पाथ रिट्रेस होगा ना, मतलब ये वाला क्रॉस कर रहा है, ठीक है। तो ये हो जाएगा हमारे पास सिंपल कर्व, ठीक है। अब सिंपल क्लोज्ड कर्व क्या है? सिंपल क्लोज्ड कर्व बस यही है, क्रॉस भी नहीं करना चाहिए पहली बात, और एंड पॉइंट नहीं होने चाहिए। मतलब आप कर्व में जहां से घूम रहे हो ना, वहां से घूम के वापस आ जाना चाहिए उस पॉइंट पे, कोई भी पॉइंट लो, ठीक है। तो पहला वाला है ऐसा, ठीक है, यहां से मैं घूमूंगा, अपने आप आ जाऊंगा घूम के वापस, मुझे रास्ता है, ठीक है, और पाथ भी मैं रिट्रेस नहीं कर रहा, ठीक है। तो ये हो गया। दूसरा वाला भी है, है ना, साफ साफ आप देख रहे हो। तीसरा वाला नहीं, मैं हर पॉइंट कनेक्ट नहीं कर सकता, तो ये नहीं होगा। चौथा वाला, अरे यार ये तो कर्व ही नहीं है, सिंपल सिंपल कर्व ही नहीं है, क्यों? क्योंकि इसमें इंटरसेक्ट हो रहा है। फिफ्थ वाला है, सिक्स्थ वाला है और सेवेंथ वाला है। एट्थ वाला इसमें पाथ रिट्रेस होगी, तो one two five six seven हो गए ए और बी के, ठीक है। अब पॉलीगन, पॉलीगन क्या होता है? ये स्ट्रेट लाइन से बना हुआ फिगर है, ये कर्व ही रहेगा, सिंपल क्लोज्ड कर्व ही रहेगा, पर स्ट्रेट लाइन से बना हुआ, तो ये हो गया पॉलीगन, ठीक है। लाइन भी इंटरसेक्ट नहीं करनी चाहिए अंदर और स्ट्रेट लाइन से बना होना चाहिए, ठीक है। तो स्ट्रेट लाइन से कौन कौन बना है? वन, ऑब्वियसली ये पॉलीगन है। टू बना है क्या? हाँ ये बना है, ये तो सर्कल दिख रहा है, यहाँ लाइन इंटरसेक्ट कर गई फोर्थ में। फिफ्थ में क्या हुआ? कर्व है। सिक्स्थ में भी कर्व है, यहाँ दो स्ट्रेट लाइन है और एक कर्व है, ये भी पॉलीगन नहीं होगा। क्यों? क्योंकि एक कर्व आ गया, सारी की सारी लाइन स्ट्रेट होनी चाहिए, ठीक है। तो ये पॉलीगन हो जाएगा बस वन और टू, यहाँ पे भी दो कर्व आ गए। कॉन्वेक्स पॉलीगन, कॉन्वेक्स पॉलीगन में आपको ध्यान रखना है हर एंगल 180 डिग्री से कम होगा, ठीक है। एवरी एंगल मैं लिख दे रहा हूं कॉन्वेक्स में, सॉरी मैं लिख दे रहा हूँ यहाँ पे, कॉन्वेक्स में क्या होगा, एवरी एवरी एंगल जो होगा वो 180 डिग्री से कम होगा, हर एंगल, ठीक है। तो यहाँ पे देखो आप, ये तो 180 डिग्री से कम है, ये तो 180 डिग्री से कम है, ये भी, पर ये वाला एंगल जो है ना वो 180 डिग्री से ज्यादा हो गया। ध्यान रखना एंगल हम लोग इंटीरियर एंगल्स नापेंगे। आप सोच रहे होगे सर ऐसे भी तो नाप सकते हैं, ऐसे नहीं नापेंगे क्योंकि ये एक्सटर्नल चला गया, हम एंगल इंटीरियर एंगल्स नापेंगे, तो इसलिए वन वाला नहीं होगा, टू है, ठीक है, टू है, तो कॉन्वेक्स पॉलीगन हो जाएगा बस टू। चलो थर्ड वाला अगर हम ई वाला देखें, कॉनकेव पॉलीगन, इधर कॉनकेव में एटलीस्ट वन हो जाएगा, ठीक है, कॉनकेव में एक भी एंगल, एटलीस्ट वन एंगल क्या हो जाए, 180 डिग्री से ज्यादा हो जाए, ठीक है। तो एक एंगल यहाँ 180 डिग्री से ज्यादा हो गया, सारे कम है, है ना, तो वन हो जाएगा कॉनकेव पॉलीगन, राइट। तो डी का टू, ई का वन, ये आपको ध्यान रहेगा, डेफिनेशंस भी मैंने क्लियर। अब रेगुलर पॉलीगन क्या होता है, रेगुलर पॉलीगन में क्या होता है, ऑल साइड्स इक्वल, ठीक है, all sides equal as well as all angles equal, right. तो ये हो जाएगा रेगुलर पॉलीगन। रेगुलर पॉलीगन की डेफिनेशन क्या है, all sides equals all angles equals, that's it, right. तो ये हो जाएगा रेगुलर पॉलीगन। और state the name of regular polygon, ठीक है, तो ये रेगुलर पॉलीगन है, तीनों साइड इक्वल रहेंगी, तीनों एंगल इक्वल रहेंगे। अगर मैं फर्स्ट वाले की बात करूं तो ऐसा कौन सा फिगर होता है, सबको पता होगा, इस फिगर को हम लोग कहते हैं इक्विलेटरल ट्रायंगल। तीनों साइड्स इक्वल होती हैं, तीनों एंगल इक्वल होते हैं और इसको बोलते हैं इक्विलेटरल ट्रायंगल। हर एंगल कितने का होता है इक्विलेटरल ट्रायंगल में, 60 डिग्री का, ठीक है। चलिए चारों साइड इक्वल, ये कौन सा फिगर होता है, स्क्वायर। चारों साइड इक्वल, चारों एंगल इक्वल, हर एंगल कितने डिग्री का होता है, 90 डिग्री। हेक्सागन, हेक्सागन, ठीक है, तो हेक्सागन ये होता है छह साइड इक्वल और छह एंगल इक्वल, ठीक है। Sorry about my drawing, hexagon कुछ इस तरीके से दिखता है, ठीक है, छह साइड रहेंगी, छह की छह साइड इक्वल, इसमें हर एंगल होता है 120 डिग्री का। ओके, आई होप आपको थिंग्स क्लियर होंगे।